अगर आपका एक YouTube channel है या किसी भी आप सोशल मीडिया साइट पे हैं, अगर आप गेमिंग करते हैं, आप स्ट्रीमिंग करते हैं, आप सिंगिंग करते हैं, कोई भी वीडियो या ऑडियो क्रिएशन वाला काम करते हैं, तो आपके लिए माइक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। इसीलिए इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूँ ये माइक, जो कि है maono AU-PM461TR और ये एक कंडेंसर माइक है। कंडेंसर माइक नॉर्मल माइक से थोड़ा सा ज़्यादा बेटर होता है, ज़्यादा अच्छी साउंड क्वालिटी होती है। तो अगर आप भी एक माइक लेने की सोच रहे हैं तो इस वीडियो को पूरा देख के इसके बारे में पहले पूरी नॉलेज ले लीजिए, उसके बाद चाहे तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आप क्लिक करके इस माइक को बाय कर सकते हैं। प्राइसिंग की बात करें तो वैसे तो इसके बॉक्स के ऊपर जो एमआरपी दी गई है वो three thousand two hundred and ninety nine rupees दी गई है, लेकिन इसको आप दो हजार रुपए से लेके बाईस सौ रुपए के आसपास ऑनलाइन खरीद सकते हैं। हालांकि प्राइस फ्लैक्चुएट होती रहती है, सेल के दौरान ये आपको और भी सस्ता मिल सकता है। अब एक बार देख लेते हैं इसका बॉक्स कंटेंट की, बॉक्स के अंदर आपको क्या क्या चीजें देखने को मिलती है, किस तरह का माइक है, और उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि इसको सेटअप कैसे करते हैं, और उसके बाद मैं इसकी वॉइस क्वालिटी भी आपको चेक कराता हूँ कि इसकी वॉइस क्वालिटी किस तरह से आ रही है। हालांकि अभी जो मेरी आवाज रिकॉर्ड हो रही है वो बोया बी वाई एम वन से हो रही है, तो इससे भी आप लोग कंपेयर कर सकते हैं कि अभी मेरी साउंड कैसी आ रही है और जब मैं इस माइक को टेस्ट करूंगा तब साउंड क्वालिटी कैसी होगी, ये भी मैं आपको चेक कराऊंगा। तो ये सिंपल छोटा सा बॉक्स है। बॉक्स ओपन करते ही आपको सबसे ऊपर मिल जाता है कुछ डॉक्यूमेंट जिसकी हमें उतनी खास कोई जरूरत है नहीं। इसके बाद आपको ऐसा कुछ देखने को मिलता है। इस फोम वाले बॉक्स के अंदर सारी चीजें आपको मिल जाती हैं। सबसे पहले यहाँ पे एक आपको मिल जाता है माइक स्टैंड, जो कि मेटल और प्लास्टिक से मिलके बना हुआ है और ये काफी मजबूत लगता है क्योंकि वजन है इसके अंदर। इसके बाद ये एक चीज मिल जाती है जिसकी मदद से इस माइक को माउंट कर सकते हैं। तो इसको कुछ ऐसे घुमा के इसको टाइट कर लेंगे इसके ऊपर। ये हमारा स्टैंड रेडी हो गया। और इसके साथ आपको मिल जाती है एक यूएसबी केबल, जो कि नॉर्मल प्रिंटर्स वगैरह में देखने को मिलती है इस टाइप की केबल। और इसी केबल से आप यूएसबी के माध्यम से अपने पीसी से भी इसको कनेक्ट कर सकते हैं। अगर फोन के साथ कनेक्ट करना चाहे तो ओटीजी के माध्यम से इसी केबल से आप फोन से भी कनेक्ट कर सकते हैं। फिर आते हैं मेन यूनिट के ऊपर, जो कि है हमारा माइक। तो कुछ इस तरह का आपका माइक मिल जाता है। पीछे की तरफ एक स्टिकर है इसमें और सामने की तरफ maono की ब्रांडिंग दी गई है। और जहां पे maono लिखा है उसके नीचे आपको एक नोब मिल जाता है जो कि ऑडियो लेवल को गेन करने के काम में आता है। ऑडियो लेवल को कम या ज्यादा इससे आप कर सकते हैं। कितनी लाउड या कितनी कम आप वॉइस रिकॉर्ड करना चाहते हैं वो यहाँ से भी आप कंट्रोल कर सकते हैं। अब इसको मैं फटाफट से लगा लेता हूँ स्टैंड पे और उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि इसको अपने पीसी से कैसे कनेक्ट करेंगे। तो स्टैंड में लगाने के लिए आपको सीधा ऐसे इसके अंदर डाल के और इसको ऐसे गोल गोल घुमाना है और गोल गोल घुमाने के बाद ये टाइट हो जाएगा अपने स्टैंड माउंट के अंदर। तो ये हमारा माइक स्टैंड पे कुछ ऐसे लग गया। अब इसको इजीली आप टेबल वगैरह पे रख सकते हैं। आप चाहे तो इसको इस स्टैंड पे भी माउंट कर सकते हैं, लेकिन ये स्टैंड आपको अलग से लेना पड़ेगा। ये स्टैंड भी maono कंपनी का ही है। यहाँ से खोल के इसको इस स्टैंड के ऊपर भी टाइट कर सकते हैं आप, लेकिन फिलहाल मैं इसी के ऊपर इसको टेस्ट करूंगा। इसको कनेक्ट करना बड़ा ही सिंपल है। इसके लिए इस केबल को इसके निचले साइड में ऐसे पुश कर देना है, ये केबल लग जाएगी और जो दूसरा सिरा है वो अपने पीसी के अंदर लगा लेंगे। और आपको एक चीज ध्यान रखनी है, ये जो maono की ब्रांडिंग है और ये जो नोब वाला हिस्सा है वो आपको अपनी तरफ रखना है। ये जो नोब है उसको आपको फ्रंट में रखना है, अपने साइड में रखना है, तब आपकी वॉइस ज्यादा क्लियर रिकॉर्ड होगी। क्योंकि इसका माइक्रोफोन इसी साइड में दिया गया है। तो इसको कुछ ऐसे आप अपने टेबल पे रख लेंगे और टेबल पे रखने के बाद यूएसबी केबल के थ्रू अपने पीसी से कनेक्ट कर लेंगे। अब मैं आपको दिखाता हूं कि इसकी वॉइस क्वालिटी कैसी है। एक बार मैं इसकी वॉइस क्वालिटी रॉ में सुना देता हूं, मतलब बिना किसी एडिट के, और दूसरी बार इसकी वॉइस क्वालिटी मैं एडिटिंग के साथ सुना देता हूं, मतलब थोड़ी बहुत नॉइज रिडक्शन करके।
तो अभी आप जो साउंड क्वालिटी सुन रहे हैं वो आवाज़ रिकॉर्ड हो रही है इस maono AU-PM461TR से, और ये अभी बिल्कुल अनएडिटेड ऑडियो है, मतलब सीधा इसको मैंने अपने पीसी में प्लग किया हुआ है और ऑडासिटी के अंदर नॉर्मल रिकॉर्ड कर रहा हूँ, कोई भी एडिटिंग नहीं है इस ऑडियो के अंदर, रॉ ऑडियो है। और इसके पहले जो पूरी वीडियो में आपने ऑडियो सुना था वो बोया माइक से रिकॉर्ड हुई थी और उस ऑडियो में एडिटिंग भी हुई थी। हालांकि इसका भी मैं एडिटिंग वाला पार्ट आपको सुनाऊंगा। अब ये जो ऑडियो आप सुन रहे हैं वो इसी माइक से रिकॉर्ड हो रही है, लेकिन ये थोड़ी सी एडिटेड ऑडियो है, तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इसकी साउंड क्वालिटी अभी कैसी आ रही है। हालांकि इसके लिए आप हेडफोन यूज करेंगे तो ज्यादा अच्छे से जज कर पाएंगे कि अभी इसकी साउंड क्वालिटी कैसी आ रही है। और ऐसा यूएसबी माइक्रोफोन यूज करने का एक फायदा और है कि इसमें आपको कोई साउंड कार्ड वगैरह यूज नहीं करना पड़ता, क्योंकि कई सारे ऐसे कंडेंसर माइक आते हैं जो 3.5 mm जैक के साथ कनेक्ट होते हैं, उनमें ऑडियो बहुत कम लेवल में रिकॉर्ड होती है, तो वहां पे हाई लेवल में ऑडियो रिकॉर्ड करने के लिए, तेज आवाज में ऑडियो रिकॉर्ड करने के लिए आपको साउंड कार्ड की जरूरत पड़ती है। लेकिन इस माइक के अंदर इतनी तेज आवाज में ऑडियो रिकॉर्ड हो रही थी कि मुझे इसका जो ऑडियो गेन वाला वॉल्यूम है उसको 25% तक कम करना पड़ा था, तब जाके इतनी तेज आवाज में वॉइस रिकॉर्ड हो रही है। तो इसी से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितने ऊंचे लेवल में ऑडियो रिकॉर्ड करता है। और इसमें कोई भी सॉफ्टवेयर वगैरह का झंझट नहीं है, सीधा इसको आप अपने पीसी से या अपने मोबाइल में ओटीजी के थ्रू कनेक्ट करके और ऑडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं किसी भी वॉइस रिकॉर्डर के साथ। तो अगर ये माइक आपको पसंद आ रहा है और आप बाय करना चाहते हैं तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, वहां से क्लिक करके आप माइक की करंट प्राइसिंग देख सकते हैं या इसको चाहे तो बाय भी कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों को भी शेयर करें। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।